दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे 30 मई 2022 आज के लव rashifal के बारे में। आज आपकी लव लाइफ, आपकी मैरिड लाइफ, आपके रिलेशनशिप की स्थिति कैसी रहेगी, आइए जानते हैं। दोस्तों आज का लव rashifal शुरू करें उससे पूर्व आपको बता दें, हमारा लव rashifal चंद्र राशि यानी मून साइन के अनुसार होता है। उसी के अनुसार इस लव rashifal को देखें व सुनें। अगर आपको चंद्र राशि यानी मून साइन पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। दोस्तों आज चंद्रमा वृषभ राशि में गोचर कर रहे हैं, उच्च के चंद्रमा रहेंगे, कृतिका नक्षत्र के चंद्रमा रहेंगे जो कि सूर्य का नक्षत्र है। किस प्रकार की स्थिति आपके लिए निर्मित करेंगे आइए जानते हैं। बात करेंगे rashifal की। rashifal में हम बात करते हैं सबसे पहले राशियों के क्रम में सबसे पहली राशि मेष राशि के बारे में। मेष राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो आज के दिन आपको कोई ऐसा व्यक्ति मिल सकता है जो आपके साथ में बहुत ज़्यादा फ्रेंडली हो जाए, अचानक से वो आपको अचानक से मिले और ऐसे बात करे जैसे वो हमेशा आपसे बात करता रह, रहता है या आपको बहुत अच्छे से जानता है, आपकी फैमिली को बहुत ज़्यादा मानेगा, फैमिली के बारे में बात करेगा। उसका बोलने का तरीका, उसका हर एक स्टाइल आपको बहुत पसंद आएगा। बात करने का लहजा बहुत ही तमीज़ वाला होगा, व्यवहार कुशल होगा, जिस वजह से आपको पहली नज़र में ही वो पसंद आ जाएगा। लेकिन उसे अपने दिल की बात आप कह नहीं पाएंगे, इस बात से आप बहुत ज़्यादा परेशान रहेंगे। आपको पसंद वो आ जाएगा लेकिन फिर भी आप उसे कुछ कह नहीं पाएंगे, क्योंकि हो सकता है वो आपके एज से बड़ा हो, छोटा हो, यानी कि खास करके अगर आप लड़की हैं तो हो सकता है कि लड़का जो हो वो छोटा हो, तो ऐसी कुछ प्रॉब्लम हो सकती है जिस वजह से आप चाह करके भी ना कह पाएँ और लड़की भी यही स्थिति देखते हुए आपसे ना कह पाए। लव लाइफ की अगर बात की जाए तो लव लाइफ में आपके पार्टनर आपके अंदर बहुत सारी कमियों को इग्नोर करेंगे और आज आपको बहुत ज़्यादा प्यार करेंगे, प्यार का इजहार करेंगे और आपको बहुत सारा प्यार देंगे। लव लाइफ में हो सकता है कि आपके पार्टनर नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हो। अगर आपके पार्टनर नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं तो वो आपको लेकर के बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाएंगे आज के दिन और आपकी लाइफ में वापस आना चाहेंगे। वहीं देखा जाए तो मैरिड लाइफ में आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा आपको खुश रखने की कोशिश करेंगे, लेकिन वही कहते हैं ना, जीवन में बैलेंस बनाना बहुत कठिन है, जीवन का बैलेंस नहीं बन पाता है।
आप साइकिल का और कार का, गाड़ी का बैलेंस बना सकते हैं, लेकिन जीवन का बैलेंस बनाने वाला इंसान बहुत ही महान होता है। वही स्थिति आज आपके साथ में होगी, क्योंकि फैमिली, आपका परिवार और आपकी जो नई फैमिली है यानी कि मैरिड लाइफ, दोनों में आपकी वाइफ हो, आपके हस्बैंड हो या आपके ससुराल वाले हों, आपके मायके वाले हों, कुछ ऐसी स्थितियां कि परिवार और अपनी मैरिड लाइफ को एक साथ बहुत ही अच्छे से संजो कर चलना आपके लिए मुमकिन नहीं होगा और यही रिश्ते में बैलेंस ना बनाने की वजह से आपको प्रॉब्लम हो सकती है। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की अगर हम बात करें तो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आपको पार्टनर से बहुत ज़्यादा प्यार देखने को मिलेगा। यहाँ पर स्थितियाँ आपके लिए बहुत ही खास बन जाएंगी। तो ये स्थिति है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं वृषभ राशि वालों की। वृषभ राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो आज के दिन आप डेट पर भूल से भी ना जाएं। लोग आपको इग्नोर करेंगे, विश्वास नहीं करेंगे आप पर। लव लाइफ में आपके पार्टनर आपको चीट करेंगे, आज आपको धोखा दे सकते हैं और बहुत ज़्यादा आपके ऊपर नाजायज़ गुस्सा भी निकाल सकते हैं। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में आपके पार्टनर की कुछ अजीबोगरीब बातें आपको पता चलेंगी। हो सकता है उनका कोई बात छिपाना आपको आ, उनके उनके ऊपर शक कराए और शक करके आप बहुत कुछ ऐसा जान पाएँ, गुस्से में उनके मुंह से ऐसा कुछ निकले जो आप जानना चाहते थे। मैरिड लाइफ में आपके पार्टनर आपको खुश रखने की कोशिश करेंगे, लेकिन यहाँ पर एक दूसरे की वो बातें जो अभी तक छिपा रखी थी भूल से भी सामने ना आने दें। अगर आपके पार्टनर आपसे कुछ भी ऐसा जान लेते हैं जो आपने छिपा रखा था, चाहे भले ही वो कोई नॉर्मल सी बात हो, उसी को लेकर के बहुत ज़्यादा बकवास होगी, झगड़े होंगे, बहस होगी। आपकी एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की स्थिति आज बहुत खरा ख़राब है। इसमें थर्ड पार्टी जो हमेशा ही रहती है, उस थर्ड पार्टी की वजह से आप और अपने पार्टनर, आप दोनों ही दुखी होंगे और अपने पार्टनर को खोते हुए चले जाएंगे। तो ये स्थिति है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं मिथुन राशि वालों की। मिथुन राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो आज के दिन आप डेट पर जाएंगे तो आपके बहुत ज़्यादा खर्चे होने वाले हैं। खर्चे तो आपके निश्चित रूप से लव लाइफ में भी होने वाले हैं। लव लाइफ में भी खर्चे बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। मैरिड लाइफ में आपको अपने पार्टनर से कुछ नाराज़गी हो सकती है, झगड़े हो सकते हैं या किसी तीसरे व्यक्ति की वजह से बहस भी हो सकती है। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आपको अपने पार्टनर पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आएगा और इस गुस्से का कारण कोई तीसरा ही होगा, जिस वजह से दिक्कत बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो ये स्थिति है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कर्क राशि वालों की। कर्क राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो बहुत ज़्यादा आज अच्छा व्यक्ति भी मिलेगा, पार्टनर आपको प्यार भी करेगा और गिफ्ट उपहार भी देगा, आपको कुछ सरप्राइज़ भी दे सकता है। अगर आपका आज बर्थडे बर्थडे है तो आपके लिए बहुत सारी स्थितियां अच्छी करना चाहेगा और आपको एंजॉय कराएगा। मैरिड लाइफ में आपको बहुत सारी उम्मीद से ज़्यादा खुशियां मिलेंगी। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आपको अपने पार्टनर पर जो भरोसा था वो अब ख़त्म होने लगेगा। ये स्थिति है।
दोस्तों, अब बात कर लेते हैं सिंह राशि वालों की। सिंह राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो आज के दिन आप भूल से भी डेट पर ना जाएं, लोग आपका अपमान करेंगे। जो भी व्यक्ति आपको डेट पर ले जा रहा है वो आपको बहुत बुरी तरह से आपको एक तरह से इग्नोर करेगा और अपमान भी करेगा, चार लोगों के सामने इंसल्ट करेगा आपकी। लव लाइफ में आपके पार्टनर आपके प्रति पहले तो बहुत ज़्यादा प्यार जताएंगे, लेकिन शाम के वक्त में इग्नोर करेंगे, ईगो बढ़ा देंगे, ईगो की वजह से झगड़े होंगे, मतलब उनके इमोशन, उनके प्यार में भी ईगो दिखाई देगा। मैरिड लाइफ में बहुत ज़्यादा आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आपके पार्टनर आज आपके साथ में रहने वाले हैं या कोई नया रिश्ता भी आपका बन सकता है, ये स्थिति है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कन्या राशि वालों की। कन्या राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो आज के दिन आप डेट पर जा सकते हैं, लेकिन आज के दिन पार्टनर पर भरोसा हो पाना बहुत मुश्किल होगा। लव लाइफ में पार्टनर पर भरोसा करना या किसी अजनबी पर भरोसा करना बहुत मुश्किल होगा, लेकिन अगर आपके पार्टनर शादी को लेकर कमिटमेंट देंगे तो आज आपको बहुत ज़्यादा उन पर प्यार आएगा। मैरिड लाइफ में उनकी झूठी बातें भी आपको अच्छी लगेंगी और आप भी बहुत ज़्यादा आज झूठ बोलने वाले हैं, जिस वजह से आपके पार्टनर भी आपसे उसी तरीके से उसी लहजे में बात करेंगे। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आपको अपने पार्टनर से बहुत ज़्यादा उम्मीदें हो जाएंगी आज, और वो उम्मीदें आपकी टूट सकती हैं। आज के दिन हो सके तो आप अपने पार्टनर से ज़्यादा बातचीत ना करें, ये स्थिति है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं तुला राशि वालों की। तुला राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो आज के दिन आप डेट पर जा सकते हैं। आज के दिन लव लाइफ में पार्टनर फिजिकल रिलेशन बना सकते हैं, फिजिकल रिलेशन की स्थिति बन सकती है, मुलाकात हो सकती है, बहुत ज़्यादा रोमांटिक बातें आज करते हुए नजर आएंगे। पार्टनर आपकी कुछ छिपी हुई बातें भी जानना चाहेंगे, आज आप पर शक भी करेंगे। मैरिड लाइफ में आपके पार्टनर आपको इग्नोर करेंगे, थोड़ा सा आपको जेलस फील कराएंगे और बहुत ज़्यादा आपको रात में बहुत सारी स्थितियां अच्छी करते हुए नजर आएंगे, जिसमें आपकी हर बात मानेंगे और आपकी बहुत केयर करेंगे या केयर करने के वादे कर सकते हैं। एक्स्ट्रा अफेयर में आपके पार्टनर आपके बारे में कुछ जानबूझ करके ऐसी बातें निकालेंगे जिससे कि आपसे पीछा छूटे, ये स्थिति है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि वालों की। वृश्चिक राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो दिन सामान्य है, लेकिन लव लाइफ में आपके पार्टनर बहाने ढूंढेंगे आपसे दूर जाने के लिए। शादी की चर्चा बिल्कुल ना करें, शादी की चर्चा करेंगे तो बहुत ज़्यादा आपको दिक्कत हो सकती है। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में बहुत ज़्यादा रोमांटिक बातें करने के लिए वापस आना चाहेंगे। हो सकता है कि आपके पास वापस आए पार्टनर और कह दें कि शादी की बात न करना तो हम सब कुछ ठीक रखेंगे, और इस बात में आपने हाँ नहीं भरी तो वो निश्चित रूप से आपको फिर हर्ट करके चले जाएंगे। मैरिड लाइफ में आपके पार्टनर आपको बहुत ज़्यादा पसंद, बहुत ज़्यादा प्यार, बहुत ज़्यादा एंजॉय कराएंगे और आपको हर प्रकार की खुशी देने की कोशिश करेंगे। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आज आपकी जिद बहुत नुकसान दे सकती है, इसलिए किसी चीज़ की जिद ना करें और ख़ास करके मुलाकात की जिद बिल्कुल ना करें, ये स्थिति है।
दोस्तों, अब बात कर लेते हैं धनु राशि वालों की। धनु राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो आज के दिन आप डेट पर जा सकते हैं। आज के दिन आपको लव लाइफ में बहुत ज़्यादा पार्टनर एंजॉय कराएगा और आपको हो सकता है कि वो शादी के कमिटमेंट या शादी के वादे करे, फैमिली से मिलवाए, फैमिली से बात करवाए। आज हो सकता है कि आपके फैमिली और उनकी फैमिली एक दूसरे से मिल जाए। हो सकता है कि फैमिली में जो थर्ड पार्टी नाराज़ थी या जिस थर्ड पार्टी के चक्कर में आपकी लव लाइफ में प्रॉब्लम आ रही थी या मैरिज होने में प्रॉब्लम आ रही थी, उसमें कुछ चीज़ें सुधर सकती हैं। मैरिड लाइफ में आपके पार्टनर आज बहुत ज़्यादा ईगो दिखाएंगे। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आपके पार्टनर आपकी जो बातें होती हैं उनको लेकर के बहुत ज़्यादा डांटेंगे कि मुझे लेक्चर क्यों देते हो, तो आपकी बातों को नासमझी के रूप से वो देखेंगे। तो ये स्थिति है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं मकर राशि वालों की। मकर राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो आज के दिन आप डेट पर जा सकते हैं। आज के दिन लव लाइफ में आपको बहुत ज़्यादा प्यार मिलेगा। कभी इतना प्यार आपने सोचा नहीं था। ऐसा लगेगा कि जो आपने उम्मीदें पार्टनर से लगा रखी थी वो सभी उम्मीदें पूरी होंगी और जो आपको डर था अपने पार्टनर से वो निकल जाएगा। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में स्थिति बहुत ज़्यादा सुधर सकती है। मैरिड लाइफ में आपके एक्स पार्टनर आपकी लाइफ में वापस आ सकते हैं। आपका कोई पास्ट, पुराना पास्ट आप जिससे एक मिनट बात कर लें और वो आपके पीछे पड़ जाए, ऐसी स्थिति बन सकती है जिस वजह से आपकी मैरिड लाइफ बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकती है। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में कोई जानबूझ करके आपके रिश्ते को ख़राब करना चाहता है, इसलिए सावधान रहें, ये स्थिति है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वालों सिंगल हैं तो आज बहुत ज़्यादा आपके लिए कोई इमोशनल हो सकता है, आप भी किसी के लिए इमोशनल हो सकते हैं। लव लाइफ में आप अपने पार्टनर की बातें अपनी माँ के साथ शेयर कर सकते हैं। अगर फैमिली में बात करना चाहते हैं लव मैरिज को लेकर के तो अपनी माँ के माँ को बताएं या अपनी छोटी सिस्टर को बताएं, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। आज कोई गिफ्ट उपहार आप, आपके पार्टनर के द्वारा आपको मिल सकता है, कोई आर्थिक मदद भी मिल सकती है। मैरिड लाइफ में या नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में ज़्यादा सेल्फिश होने की आवश्यकता नहीं है। ज़्यादा सेल्फिश होंगे तो पार्टनर आपको बहुत ज़्यादा अजीब व्यवहार से देखेगा, जिस वजह से आपको बहुत तकलीफ़ होगी, प्रॉब्लम होगी। एक्स्ट्रा अफेयर में बहुत ज़्यादा आपके पार्टनर आपको एंजॉय कराएंगे, आपके साथ घूमने फिरने जाएंगे या विदेश यात्रा का प्लान बनाएंगे या कहीं दूर की यात्रा हो सकती है, कोई धार्मिक यात्रा भी हो सकती है, ये स्थिति है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं मीन राशि वालों की। मीन राशि वालों सिंगल हैं तो आज आपके लिए स्थितियां बहुत ज़्यादा सामान्य हैं, लेकिन दोस्ती फिर भी हो सकती है। लव लाइफ में आपके पार्टनर और आप दोनों बातचीत कर रहे होंगे, उनका कोई दोस्त या आपका कोई दोस्त आप दोनों के बीच में दरार उत्पन्न करेगा, झगड़े कराने का कारण बन सकता है।
मैरिड लाइफ में आपके पार्टनर आपको इग्नोर करेंगे, बहुत ज़्यादा आपको हर्ट करेंगे और जिससे आपको उन पर भरोसा टूट जाएगा। एक्स्ट्रा अफेयर में आपके पार्टनर आपको बहुत ज़्यादा ताने देंगे, छोटी छोटी बातों को लेकर टॉर्चर करेंगे और हो सकता है कि वो आपके साथ में फिजिकल अगर आज हो जाएं तो वो आपको बिल्कुल ही आपकी लाइफ अपनी लाइफ से निकालने की कोशिश करने लगें या आपको बहुत ज़्यादा जलील करने लगें। तो ये स्थिति है। दोस्तों, यह था आज का लव rashifal. अगर आपको आज का लव rashifal पसंद आए, इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।